पाकली पुत्र के लिए चलते समय तुमने मुझसे एक ब्रश्ण पूछा था चंद्रमूत अब समय भी इतना निकल चुका है और तुमने भी इतना सब देख लिया है फिर से तुमने मुझसे पूछा था कि क्या सब्ता सभी को ब्रश्ण बना देती है तुमने मुझसे कहा था कि मगद के सिहांसन पर बैठते ही मैं सिकंदर या अन्ने राजाओं की तरह हरदैहीन तो नहीं हो जाओंगा कहीं तो आज मैं कह सकता हूँ चद्रकुत नियती ने तुम्हारा भविश्य अन्ने राजाओं से भिन्द लिखा है और ये बात पूरी यात्रा में सिद्ध भी हो चुकी है और कारण उद्धम में ही चिपा है तुम्हारा जन अन्ने राजाओं या सिकंदर की तरह नहीं हुआ जिने बच्पन से ही मात सुविधाएं मिली हूँ जिने हर पल विजय युद्धों और बड़े-बड़े समराटों की कहानिया सुनने को मिली हूँ और तुम्हार एक निर्धन परिवार में चन्में एक ऐसा परिवार जो कुछ लागया जिसने सदा सहा ही सहा दुख अपमान यातना सब कुछ सहा और चंदरकुप्त जिससे ये सब कुछ याद रह जाता है अपनों का दुख, अपनों की यातना, अपनों की असाहता, अपनों की निर्धनता तो चाहे वो कितने ही बड़े सिहासन पर क्यों न बैठ जाए अपनी जन्ता के प्रती कभी हिर्दय हीन नहीं होता वो राजा कभी अमान्वे नहीं होता वो राजा अपनी सत्ता के मत से कभी ब्रश्ट नहीं होता क्योंकि जिसने नर्धंता भोग ली, देख ली वो अपनी जन्ता की हर विवश्टा को समझ लेगा बिन बताय ही समझ लेगा वो अपनी प्रजा के दुख इसलिए सप्ता भी उसे ब्रश्ट नहीं बना सकती फिर वो अपनी निजी महत्वक आंक्षाओं को पूरा करने के लिए नहीं जियेगा वरन अपनी सप्ता और शक्ती का उप्योग अपने जैसे गरीबों के जीवन बदलने के लिए करता है साधारण जन के लिए और साधारण दुनिया का निर्मान करने के सप्ने देखता है क्योंकि उसके मन में करीबों के लिए दर्ध होता है तिर कोई भी शक्ती उसे भ्रश्ट कैसे बना सकती इसे लिए तुम अपना अंतिम पन तक दूसरों को देने के लिए सहज़ता से तयार हो जाते हो अपनी मा की अंतिम निशानी तक उन्हें बचाने के लिए दाओं पर लगा देते हो जिने तुम ठीक से जानते तक नहीं बस उनके दर्द को जाना तो सब कुछ लुटा दिया उनके लिए कोड़े भी खा लिये चंद्रकुप्त तुम दूसरे राजाओं की तरह भ्रश्ट हो ही नहीं सकते कभी नहीं कर दो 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 कर दो